दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ हाल ही में नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई मूवी Phir Aayi Hasseen Dillruba. यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ, दो हज़ार इक्कीस में आई हसीना दिलरुबा का ये सेकंड सिक्वल है और ये भी आप लोगों को उसी तरह काफी पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों, और देरी न करते हुए चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी की शुरुआत में हम रानी को देखते हैं जो कि भरी बरसात में भाग कर पुलिस स्टेशन आती है और पुलिस से कहने लगती है कि उसे उसका पति मार डालेगा, उसे बचा लीजिए। इसके बाद यहाँ से कहानी दो महीने पहले शिफ्ट हो जाती है, जहाँ पर हम फिर से रानी को देख पाते हैं जो कि आगरा में किराए पर रहा करती थी। दरअसल वहाँ पर रानी का एक ब्यूटी पार्लर भी था और आज वो रोज की तरह अपने ब्यूटी पार्लर के लिए निकल रही थी। तभी वो एक डॉक्टर से टकरा जाती है जिसका नाम अभिमन्यु था। जिस तरह से अभिमन्यु रानी को देखता है, मानो उसको रानी से पहली नजर वाला प्यार हो गया हो। यहाँ पर वो रानी को पसंद करने लगा था। असल में अभिमन्यु वहाँ पर रानी की मकान मालिकिन को इंसुलिन के इंजेक्शन लगाने आया करता था। फिर अभिमन्यु देखता है कि रानी जल्दबाजी में अपना कुछ सामान भूल गई थी, इसलिए अभिमन्यु उसके रिक्शे का पीछा करने लगता है और उसके ब्यूटी पार्लर तक पहुंच जाता है। और रानी भी यह देखकर काफी ज्यादा हैरान थी। वह अभिमन्यु के साथ बातें करने लगती है, लेकिन तभी उसे अंदर बुलाती है। जिसके बाद रानी अभिमन्यु से कहती है कि वह दस मिनट बाद आ जाएगी। जिसके बाद रानी अपने काम काज में लग जाती है और ऐसे ही शाम हो जाती है। जब शाम को रानी बाहर आती है तो देखती है कि अभिमन्यु अभी भी उसका इंतजार कर रहा था। जिसके बाद वह अभिमन्यु को सॉरी कहती है। तो अभिमन्यु उसे मूवी के लिए पूछता है। तभी रानी देखती है कि वहाँ से ऋषु गुजर रहा था। ऋषु को देखकर रानी अभिमन्यु को हाँ करती है और तुरंत वहाँ से निकलती है। यहाँ पर हमें मालूम चलता है कि रानी और ऋषु भागकर आगरा तो आ गए थे, लेकिन आज ही वह साथ में नहीं रह पा रहे थे क्योंकि ऋषु सबके सामने मरा हुआ था, इसलिए वह रानी के साथ नहीं रह सकता था, इसलिए ऋषु चुप कर रह रहा था। तो वही रानी भी ब्यूटी पार्लर चलाकर पैसे कमा रही थी। दरअसल उन दोनों का प्लान था कि वो दोनों जल्दी से यहाँ से भागकर थाईलैंड जाएंगे और वहाँ पर साथ में रहेंगे। ऋषु ने एक एजेंट को पैसे भी दिए थे ताकि वह उन दोनों का पासपोर्ट तैयार कर सके। इस पर एजेंट का कहना था कि अभी इसमें दो महीने लगेंगे। और ये जब बात रानी को पता चलती है तो वह काफी ज्यादा दुखी होती है क्योंकि उसे अब इस तरह से छुप छुप कर नहीं रहना था। पर ऋषु उसे समझाता है कि कुछ दिनों में सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो वह रानी ऋषु को बताती है कि आज उनके घर में कोई भी नहीं है। अब यह बात सुनते ही रात को ऋषु वहाँ पर आ जाता है और वो दोनों एक दूसरे के साथ इंटीमेट भी होते हैं। जिसके बाद रानी अपनी मकान मालकिन का फेशियल कर रही थी, तभी वहाँ पर अभिमन्यु आता है। दरअसल अभिमन्यु काफी देर तक रानी का थिएटर के बाहर इंतजार कर रहा था, लेकिन रानी वहाँ पर नहीं आई। जब रानी अभिमन्यु को देखती है तो उसे अभिमन्यु के लिए काफी बुरा लगता है क्योंकि वह उसका इंतजार कर रहा था और रानी उसके बारे में भूल गई थी। जिसके बाद वह अभिमन्यु को सॉरी कहती है, लेकिन अभिमन्यु कहता है कि सॉरी वो तो तभी एक्सेप्ट करेगा जब रानी अगले फ्राइडे को उसके साथ मूवी पर आएगी और रानी भी इसके लिए मान जाती है। जिसके बाद रानी ऋषु को यह सब बता रही थी तो ऋषु भी इसके ऊपर हंसने लगता है, लेकिन वो रानी से कहता है कि वह अभिमन्यु से दूर रहे। जिस पर रानी कहती है कि अभिमन्यु काफी अच्छा है और दिल का शरीफ है, यहाँ पर हमें मालूम चलता है कि रिशु जिस मकान में रह रहा था, उसकी मकान मालकिन का नाम था पूनम, जो कि रिशु के साथ रोमांस करना चाहती थी, लेकिन रिशु उसे टाल रहा था, जिसके बाद हम रिशु और रानी को देख पाते हैं, जो एक मार्केट में शॉपिंग करते हुए एक दूसरे के साथ कॉल पर बातें कर रहे थे। तभी रानी के पास को एक चोर चुराता है और रानी चोर चोर करके चिल्लाने लगती है। यह देखकर रिशु उस चोर को पकड़ने के लिए भागने लगता है, लेकिन कुछ समय बाद वो चोर देखता है कि सामने पुलिस थी। पुलिस को देखकर चोर वहाँ से पीछे आता है तो वहीं रिशु भी जो पुलिस को देखता है तो वह भी दूसरी साइड भागने लगता है, जो देखकर रानी भी काफ़ी शौक थी। तभी वह देखती है कि वहाँ पर इंस्पेक्टर किशोर आया था, जिसे देखकर रानी समझ जाती है कि वो और रिशु खतरे में है। तभी इंस्पेक्टर रानी से कहता है कि उसने भी पंडित जी की नॉवल पढ़ी है और वह समझ गया था कि उस दिन क्या हुआ था, कि किस तरह से रानी और रिशु ने नील को मारा और फिर ऐसे दिखाया कि नील ने रिशु को मार दिया और वहाँ से भाग गया। इंस्पेक्टर कहता है कि उसे पूरा यकीन है कि रिशु अभी ज़िंदा है और ये बात सुनकर रानी काफ़ी डर जाती है और रिशु से मिलने आती है। वो रिशु को जो कुछ भी हुआ वो बताती है तो रिशु उसे यही कहता है कि वह डरे नहीं, क्योंकि इंस्पेक्टर के पास उनके खिलाफ कोई भी सबूत नहीं था। साथ ही रिशु रानी से कहता है कि शायद रानी को पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा, इसलिए रानी को संभल कर रहना पड़ेगा और उसे बिल्कुल भी डरना नहीं होगा। जिसके बाद रानी वैसा ही करने लगती है, लेकिन वह देखते है कि हर बार वह जहाँ पर भी जाती है, कोई ना कोई पुलिस वाला उस पर नज़र रख रहा होता है। यह देखकर रानी अंदर से काफ़ी डर गई थी। तभी रानी को कॉल आता है और उसे पुलिस स्टेशन पूछताछ के लिए बुलाया जाता है। जब रानी वहाँ पर जाती है तो इंस्पेक्टर उसे बताते हैं कि यह केस उन्होंने अब दूसरे पुलिस ऑफिसर को दे दिया है, जिसका नाम था मोन्टू। दरअसल मोन्टू नील के सगा चाचा था और वह रानी से पूछताछ करने वाले थे। अब यह सुनकर रानी और ज़्यादा डर जाती है। मोन्टू रानी से कहता है कि वह रिशु को बचपन से जानता है, इसलिए वह यह भी जानता है कि रिशु क्या क्या कर सकता है। मोन्टू रानी से कहता है कि वह जानता है कि रानी अपने घर वालों से रिश्ता तोड़कर आगरा क्यों आ गई। मोन्टू कहता है कि उसे पूरा यकीन है कि रिशु यहीं पर है और इस बार वह उन दोनों को पकड़ेगा और नील के कातिलों को सजा देगा, या बोलकर वो रानी को वहाँ से जाने के लिए कहता है। लेकिन जब रानी वहाँ से जा रही थी तो मोन्टू रानी से कहता है कि अगर रिशु मिले तो उसे बताना कि मोन्टू चाचा उसे ढूंढ ही लेंगे। और रानी के जाने के बाद मोन्टू पुलिस वालों से पूछता है कि रानी का रूटीन क्या है, कि रानी बस अपने घर से ब्यूटी पार्लर ही जाया करती है। अब यह सुनने के बाद मोन्टी पुलिस वालों से कहता है कि वह रिशु की फ़ोटो लेकर उन्हीं एरिया में जाएँ और वहाँ ढूंढें, वहाँ पर रिशु मिल जाएगा। जिसके बाद पुलिस वाले रिशु की फ़ोटो लेकर उसी एरिया में जाने लगते हैं। तब वह पूनम के घर भी आते हैं और पूनम जब रिशु की फ़ोटो देखती है तो वह रिशु के पास जाती है। तो रिशु अपने रूम में ही छुपा हुआ था। पूनम रिशु से कहती है कि वह पुलिस वाले को उसके बारे में कुछ भी नहीं बताएगी, लेकिन उसके बदले रिशु को उसकी डिमांड पूरी करनी होगी। अब यह सुनने के बाद रिशु भी इसके लिए मान जाता है, जिसके बाद पूनम पुलिस वालों को कुछ भी नहीं बताती। तो वहीं रानी काफ़ी ज़्यादा टेंशन में थी, क्योंकि वह रिशु से कांटेक्ट नहीं कर पा रही थी। लेकिन अगले दिन उसके पार्लर के सामने कचरे वाला आकर खड़ा होता है। उस कचरे की गाड़ी में कुछ लिखा था, जो देखकर रानी समझ जाती है कि यह मैसेज यशु ने उसे दिया है। जिसके बाद रानी उसी पीसीओ के पास जाती है, जहाँ पर वह पैसे रखा करती थी। वहाँ पर रिशु का कॉल आता है और वो दोनों मिलने की जगह फिक्स करते हैं। जिसके बाद रानी और रिशु मिलते हैं और वो दोनों यही सोच रहे थे कि वो आगे क्या करें, क्योंकि रिशु भी यह बात जानता था कि मोंटी इतनी आसानी से चुप नहीं बैठेगा, इसलिए वह रानी से कहता है कि वह सरेंडर कर लेगा और नील की मौत का सारा ब्लेम खुद पर ले लेगा। अब यह बात सुनकर रानी उसे रोकती है और रिशु से कहती है कि वह ऐसा नहीं करेगा, क्योंकि रानी के पास एक और प्लान था। वह रिशु से कहती है कि वह बस उस पर भरोसा रखे, जिसके बाद रानी वहाँ से अभिमन्यु को मिलने जाती है, जो कि थिएटर के बाहर आज उसका इंतज़ार कर रहा था। रानी वहाँ जाकर अभिमन्यु को शादी के लिए प्रपोज करती है। अब यह बात सुनकर अभिमन्यु काफ़ी शौक था, लेकिन वह रानी से बहुत प्यार करता था। रानी अभिमन्यु से कहती है कि वह फिर से प्यार नहीं कर सकती, लेकिन क्या मालूम शादी के बाद उनके बीच प्यार हो जाए। अब यह सुनने के बाद अभिमन्यु की शादी के लिए मान जाता है और उन दोनों की शादी तय हो जाती है। जब रानी ये बात रिशु को बताती है तो रिशु को यह सुनकर काफ़ी बुरा लगता है। वह चाहता था कि रानी ऐसा ना करे, लेकिन रानी कहती है कि उसे ऐसा करना होगा, जिसके बाद रानी अभिमन्यु के साथ शादी कर लेती है। तो वहीं मोंटी भी शादी में आया था और उसे पूरा यकीन था कि रिशु भी यहाँ पर आएगा। तो वहीं रानी की नज़रें भी इधर उधर रिशु को ढूंढ रही थी। तभी वो देखती है कि रिशु बैंड वाला बनकर वहाँ पर आ गया था, लेकिन मोंटी उसे देख नहीं पाता। जिसके बाद रानी और अभिमन्यु की शादी हुई थी और आज उनकी सुहागरात थी। जब अभिमन्यु रानी के करीब आने की कोशिश करता है तो रानी उसे रोकती है और वह अभिमन्यु से कहती है कि अभी वह इसके लिए रेडी नहीं है। ये बात सुनने पर अभिमन्यु भी उसकी बात मान लेता है और दोनों दोस्त की तरह रहने लगते हैं। साथ ही अभिमन्यु रानी का काफ़ी ख्याल रखा करता था और वह चाहता था कि रानी उससे प्यार करने लगे, लेकिन रानी जब भी अभिमन्यु के साथ बातें करती थी तो उसमें रिशु का ज़िक्र हमेशा होता। यह देखकर अभिमन्यु भी समझ गया था कि रानी अभी भी रिशु से ही प्यार करती है। तो वहीं रिशु को पूनम ब्लैकमेल कर रही थी कि अगर रिशु उसके साथ इंटीमेट नहीं हुआ तो वह पुलिस वालों को जाकर सब कुछ बता देगी। यह बोलकर पूनम रिशु के करीब आने की कोशिश कर रही थी, लेकिन यह सब रानी देख लेती है और उसे ऐसा लगता है कि रिशु उसे धोखा दे रहा था और यह देखकर वह काफ़ी ज़्यादा हर्ट हो गई थी। जब रानी घर जाती है तो वह काफ़ी ज़्यादा ड्रिंक करती है, तभी वहाँ पर अभिमन्यु आता है और नशे की हालत में रानी उसे सब कुछ बता देती है और इसकी बातें सुनकर अभिमन्यु समझ जाता है कि रिशु अभी ज़िंदा है। इसलिए दूसरे दिन अभिमन्यु रानी से कहता है कि वह उसे रिशु के पास लेकर जाए, जिसके बाद वो तीनों मिलते हैं, जहाँ पर अभिमन्यु रिशु से कहता है कि वह जल्दी से आगरा छोड़कर चले जाएँ, क्योंकि पुलिस वाले रिशु को हर जगह ढूंढ रहे थे, इसलिए उन दोनों को जल्दी से यहाँ से निकलना होगा और इस सब चीज़ में अभिमन्यु उनकी मदद करेगा। और ये बात रिशु को काफ़ी अजीब लगती है कि अभिमन्यु उनकी मदद क्यों करेगा, लेकिन अभिमन्यु कहता है कि वह इसलिए मदद करना चाहता है क्योंकि वह जानता है कि रानी रिशु से प्यार करती है। भले अभिमन्यु रानी से बहुत प्यार करता है, लेकिन वह चाहता है कि रानी खुद उसके पास आए, वह किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं करना चाहता। और अगर रानी पहले से उसे सब कुछ बता दिया होता तो वह पहले उन दोनों की मदद करता। जिसके बाद अभिमन्यु रिशु को अपने क्लिनिक में लेकर जाता है ताकि रिशु वहाँ पर छुप सके और अभिमन्यु जल्दी से उन्हें आगरा से निकालने का प्लान बना सके। जिसके बाद जब अभिमन्यु घर पर आता है तो रानी उसे धोखा देने के लिए सॉरी कहती है, जिसमें अभिमन्यु उससे कहता है कि वह आखिरी बार उसके साथ मूवी पर जाना चाहता है और रानी भी इसके लिए मान जाती है। जिसके बाद अभिमन्यु रिशु के लिए टिफ़िन लेकर क्लिनिक के लिए निकलता है। तो वहीं हम रिशु को देखते हैं जिसके पास एक आदमी आता है, लेकिन रिशु उससे ज़्यादा बात नहीं करता। जिसके थोड़ी देर बाद वहाँ पर पूनम आती है और वह रिशु को फिर से ब्लैकमेल करने लगती है कि अगर रिशु ने उसकी बात नहीं मानी तो वह पुलिस वालों को सब कुछ बता देगी। अब रिशु फिर से पूनम से थोड़ा टाइम माँगता है, जिसके बाद पूनम वहाँ से चली जाती है। जिसके थोड़ी देर बाद वहाँ पर अभिमन्यु भी आ जाता है अब क्लिनिक में गजरे की खुशबू आ रही थी, जिससे अभिमन्यु समझ जाता है कि यहाँ पर कोई आया था। तो रिशु उसे बताता है कि पूनम उससे मिलने आई थी। रिशु उसे पूनम के बारे में सब कुछ बता देता है और यह सुनने के बाद अभिमन्यु हंसने लगता है कि पूनम रिशु से यह सब करवाना चाहती है, जिसके बाद रिशु देखता है कि वहाँ पर कीचड़ के पैर के निशान थे। यह देखकर वह समझ जाता है कि यहाँ पर कोई और भी आया था। इससे पहले कि अभिमन्यु कुछ कहता, रिशु उसके ऊपर हमला कर देता है और उन दोनों में लड़ाई होना शुरू हो जाती है, जिसके बाद अभिमन्यु रिशु को रूम में लॉक करता है और वहाँ से रानी के पास आता है। वह रानी को एक नदी में बोटिंग करने के लिए लेकर जाता है, जहाँ पर काफी सारे मगरमच्छ थे, जो देखकर रानी काफी डर गई थी। यहाँ पर अभिमन्यु रानी से कहता है कि उसे धोखा देने वाले लोग बिल्कुल ही पसंद नहीं है। वो रानी से पूछता है कि क्या कभी उसने अभिमन्यु के लिए कुछ फील किया, जिस पर रानी कहती है कि उसे अभिमन्यु काफी अच्छा लगता है और अगर रिशु उसकी लाइफ में नहीं होता तो शायद वह अभिमन्यु के साथ अपना रिश्ता आगे बढ़ाती। अब यह सुनने के बाद अभिमन्यु फिर से रानी को अपने घर पर लेकर आता है और रानी को बताता है कि वह भी पंडित के नॉवल का काफी बड़ा फैन है। वह रानी को बताता है कि जब वह छोटा था तभी उसके माता पिता गुजर गए थे, जिसके बाद वह अपने चाचा चाची और उनके बच्चों के साथ रहने लगा, लेकिन कुछ समय बाद उन सबकी भी मृत्यु हो गई। अभिमन्यु बताता है कि उसके चाचा की फैमिली को सांप ने काटा था और वह सांप अभिमन्यु ने ही वहाँ पर छोड़ा था। अभिमन्यु कहता है कि उसके चाचा चाची ने उसके माता पिता को धोखा दिया था, जिसकी वजह से उनकी सारी प्रॉपर्टी चली गई थी। जिसके बाद अभिमन्यु ने इसका बदला लेने के लिए अपने चाचा की फैमिली को मार दिया था। फिर जब वो बड़ा हुआ तो वह काफी अकेला हो गया था। उसने खुद को खत्म करने के लिए काफी कोशिशें भी की, लेकिन जब उसने रानी को देखा तो उसने अपना इरादा बदल दिया। वह बताता है कि रानी भी पंडित के नॉवल की फैन थी, उसे रानी से पहली नजर में प्यार हो गया था, लेकिन अब रानी ने भी उसे धोखा दिया या बोलकर वह रानी को धक्का देता है और रानी गिर जाती है। जिसके बाद वह तुरंत भागते हुए पुलिस स्टेशन आती है और यही सीन शुरुआत में दिखाया गया था जब रानी पुलिस स्टेशन आती है। खैर, अब रानी मोंटी को बताने लगती है कि उसका पति अभिमन्यु उसे मार देगा, लेकिन मोंटी उसकी बातों को ज्यादा सीरियसली नहीं लेता। तो रानी उसे बताते है कि अगर अभिमन्यु को नहीं पकड़ा तो वह ऋषु को भी मार देगा। अब यह सुनने के बाद मोंटी तुरंत पुलिस वालों को वहाँ पर भेजता है, लेकिन वहाँ पर तलाशी लेने पर ना ही वहाँ पर अभिमन्यु था और न ही ऋषु। जिसके बाद पुलिस वाले हर जगह उन सबको ढूँढने लगते हैं, लेकिन उसी रात पुलिस वालों को एक आदमी की डेड बॉडी मिलती है। जब रानी वहाँ पर आती है तो वो कहती है कि यह अभिमन्यु है। साथ ही पुलिस वाले जब बॉडी का पॉकेट चेक करते हैं तो वहाँ पर अभिमन्यु की आईडी थी, जो देखकर पुलिस वालों को भी यकीन हो जाता है कि शायद यह अभिमन्यु ही है। साथ ही उन्हें यही पता चलता है कि पूनम को भी किसी ने मार दिया था, जिसके बाद पुलिस वाले रानी को अरेस्ट कर लेते हैं क्योंकि उन्हें रानी पर ही शक था। मोंटी यहाँ पर लेडी कांस्टेबल को ऑर्डर देता है कि वह रानी को काफी पीटे ताकि रानी सच सच बता सके, लेकिन रानी उसे धमकाती है कि अगर उन्होंने रानी को हाथ भी लगाया तो ऋषु उन्हें नहीं छोड़ेगा। अब यह बात सुनने पर मोंटी उनसे कहता है कि वह रानी को काफी टॉर्चर करे और यह बात मीडिया में फैला दे, जिसके बाद मीडिया वाले बताने लगते हैं कि किस तरह पुलिस वाले एक औरत को टॉर्चर कर रहे थे। दरअसल मोंटी ने यह बात जानबूझकर फैलाई थी क्योंकि वह चाहता था कि ऋषु सामने आए और जैसा उसने प्लान किया था वैसा ही होता है, क्योंकि तीन दिन बाद रिशु का वीडियो आता है, जिसमें वह बताता है कि वह ज़िंदा है और वह पुलिस को सरेंडर करने के लिए तैयार है। लेकिन वह चाहता है कि रानी को पुलिस छोड़ दे। वह कहता है कि जब रानी खुद चलकर रिशु के पास आएगी, तभी वह सरेंडर कर देगा। साथ ही रिशु ने यह भी बता दिया था कि वह तीन दिन बाद एक रेलवे ब्रिज पर सरेंडर करेगा। अब ये बात जब रानी को पता चलती है तो वह काफ़ी रोने लगती है, क्योंकि वह नहीं चाहती थी कि रिशु सरेंडर करे। जिसके बाद पुलिस वाले तीन दिन बाद रानी को वहाँ पर लेकर आते हैं तो रिशु उस ब्रिज पर रानी का इंतज़ार कर रहा था। जैसे रानी रिशु को देखती है तो वह उसकी तरफ़ भागने लगती है। तो वहीं पुलिस वाले मौका देख रहे थे कि कब वो रिशु को पकड़ लेंगे, लेकिन तभी वह देखते हैं कि एक पुलिस वाला आगे जा रहा था, जो देखकर पुलिस वाले भी समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर वो है कौन। लेकिन ठीक से देखने पर उन्हें मालूम चलता है कि वह अभिमन्यु था। अभिमन्यु वहाँ पर रानी और ऋषि को शूट करने के लिए आया था, क्योंकि उन दोनों ने धोखा दिया था। अभिमन्यु उनसे कहता है कि आज वो उन्हें खत्म कर देगा, क्योंकि उन दोनों ने ही उसे धोखा दिया था। अब यह सुनने पर पुलिस वाले अभिमन्यु को समझाने लगते हैं कि वो उन्हें शूट न करे, लेकिन अभिमन्यु उनकी बात नहीं सुनता और उन्हें शूट करने वाला था कि तभी ऋषि अभिमन्यु को पीटने लगता है। अब दोनों में लड़ाई होने लग जाती है, जिसमें रानी को धक्का लगता है और वह ब्रिज से गिरने वाली थी, लेकिन ऋषि उसे पकड़ लेता है, पर अभिमन्यु अभी भी उन्हें मारने आ ही रहा था और इस चक्कर में उसका बैलेंस बिगड़ जाता है, जिसकी वजह से वह तीनों ही पानी में गिर जाते हैं। अब यह देखकर पुलिस वालों को लगता है कि वह तीनों ही मर गए होंगे, क्योंकि उस पानी में बहुत सारे मगरमच्छ थे, इसलिए उनका बचना लगभग नामुमकिन था। लेकिन मोंटी को अभी भी शक था, इसलिए वह सर्च ऑपरेशन शुरू कर देता है। लेकिन उन तीनों में से किसी की भी बॉडी पानी में नहीं मिलती, सिवाय रिशु के नकली हाथ के। और यह देखकर पुलिस वालों को लगने लगा था कि शायद उन तीनों को मगरमच्छ ने खा लिया होगा, लेकिन मोंटी को अभी भी यकीन नहीं था, इसलिए वह काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करता है और उसे बहुत कुछ बातें पता चलती हैं, जिसके बाद वह अपने सीनियर्स को यह सब कुछ बताने लगता है। मोन्टू बताता है कि जिस दिन मोन्टू रानी को बोटिंग से वापस लेकर आया था और अपने घर में चला गया था, तभी वहाँ पर रिशु भी आ गया था। वहीं पर बैठकर उन तीनों ने प्लानिंग की थी कि किस तरह वो पुलिस को चकमा देंगे। मोंटी बताता है कि जब उस दिन रानी पुलिस स्टेशन भागते हुए आई थी कि उसका पति उसे मार देगा, तो सीसीटीवी फुटेज में यह क्लियर दिख रहा था कि रानी के घर से निकलने के बाद रिशु और अभिमन्यु भी घर से निकल गए थे। मोंटी बताता कि अगर पुलिस वाले रानी और रिशु को पकड़ लेते तो वो दोनों ही जेल जाते, क्योंकि उन दोनों ने नील का मर्डर किया था। तो वही अभिमन्यु को भी जेल हो जाती, क्योंकि उसने अपने घर वालों को मारा था और साथ ही इन तीनों ने मिलकर लल्लन और पूनम को भी मार दिया, यानी कि इन तीनों का जेल जाना तय था, इसलिए इन तीनों ने मिलकर यह प्लान बनाया था और पुलिस वालों को इस तरह से चकमा दिया। लेकिन यह सब बातें सुनने के बाद मोंटी के सीनियर्स कहते हैं कि वो कुछ ज़्यादा ही सोच रहा है। अगर उन्होंने ऐसा प्लान बनाया होता तो वह ऐसा पानी में क्यों कूदते जहाँ पर इतने सारे मगरमच्छ थे। लेकिन मोंटी के पास इसका कोई भी जवाब नहीं था, इसलिए उसके सीनियर्स उससे कहते हैं कि वह इस केस को क्लोज कर दे। अब मोंटी के पास भी कोई लीड नहीं थी, इसलिए उसे केस क्लोज करना पड़ता है, जिसके बाद छह महीने बीत जाते हैं और हम रानी को देखते हैं जो अभिमन्यु के साथ थी। दरअसल उस रात पानी में कूदने के बाद रानी और अभिमन्यु तो वहाँ से बच गए, लेकिन रिशु मारा गया था और इसी वजह से रानी काफ़ी ज़्यादा दुखी थी। तो वही अभिमन्यु उसे खुश करने की कोशिश कर रहा था, जिसके बाद हम मोंटी को देखते हैं जिसके पास एक बुक आती है जो कि पंडित जी की थी। दरअसल यहाँ पर हमें मालूम चलता है कि पंडित जी की मौत कब की हो गई थी, लेकिन फिर भी उनके नाम से कोई नॉवल छप रहा था। जब मोन्टू उस नॉवल को पढ़ता है तो उसके सामने सारा सच आ जाता है। दरअसल जैसा उसने सोचा था, वैसा ही इन तीनों ने सारी प्लानिंग की थी। उन तीनों को ही पता था कि अगर उन्हें आज़ाद रहना है तो उन्हें सबकी नज़र में मरना होगा। इसलिए इन तीनों ने यह प्लान बनाया कि वो ब्रिज से कूद जाएँगे। भले उस पानी में काफ़ी मगरमच्छ थे, लेकिन उनमें से बचने का रास्ता अभिमन्यु के पास था। अभिमन्यु और ऋषु ने ब्रिज के थोड़ी दूर मगरमच्छ को मांस खिलाया था, ताकि मगरमच्छ उसी साइड रुके रहे और ब्रिज के नीचे न आए। इस तरह से वह तीन दिनों तक यही कर रहे थे, ताकि मगरमच्छ ब्रिज की तरफ़ ना चले जाएँ। साथ ही उन्होंने दूर पर एक रेड बलून भी लगाया था, ताकि पानी में कूदने के बाद उन्हें पता हो कि उन्हें किस डायरेक्शन में जाना है। लेकिन जब वो तीनों पानी में कूदे और दूसरी तरफ़ जा रहे थे, तभी वहाँ पर एक मगरमच्छ आया और उसने ऋषु को मार दिया। अब ये सब पढ़ने के बाद मोंटी समझ गया था कि उस रात क्या हुआ था, लेकिन उस बुक के पीछे एक एड्रेस लिखा था और मोंटी से कहा था कि वो वहाँ पर आ जाए। तो वही अभिमन्यु को भी रानी एक जगह पर मिलने के लिए बुलाती है। जब अभिमन्यु वहाँ पर जाता है तो वह काफ़ी ज़्यादा शौक था, क्योंकि रानी एक हील्स पर बैठी थी। वह अभिमन्यु से कहते हैं कि उसे वहाँ पर काफ़ी अच्छा लगा था, लेकिन उसी ने उसे इतना बड़ा धोखा दे दिया। यहाँ पर हमें मालूम चलता है कि जब उस रात वो तीनों पानी में कूदे थे तो अभिमन्यु ने जान कर मगरमच्छ को इस तरह से भटकाया कि वह ऋषु के पास चले गए, क्योंकि अभिमन्यु चाहता था कि ऋषु की मौत हो जाए ताकि रानी हमेशा के लिए अभिमन्यु के पास आ जाए। रानी अभिमन्यु से कहती है कि उसने कभी नहीं सोचा था कि वह उसे इतना बड़ा धोखा देगा। तभी वहाँ पर मोंटी भी आता है और वह सारी बातें सुन लेता है। साथ ही लल्लन और पूनम को भी अभिमन्यु ने ही मारा था, क्योंकि लल्लन को पता था कि अभिमन्यु ने अपने अंकल की फैमिली को मारा, इसलिए वह उसे ब्लैकमेल कर रहा था। और रही बात पूनम की, तो पूनम अभिमन्यु को रिस्की लग रही थी, इसलिए उसने भी उसे मार दिया। जिसके बाद रानी अभिमन्यु से कहते हैं कि उसने ऋषु को खत्म कर दिया, लेकिन रानी उसे कभी भी नहीं मिलेगी। यह बोलकर रानी वाटरफॉल में कूद जाती है। तो वहीं मोंटी अभिमन्यु को अरेस्ट कर लेता है। अब पुलिस वालों को यही लगता है कि रानी की भी मौत हो गई होगी, लेकिन जब पुलिस वाले अभिमन्यु को लेकर जा रहे थे तो अभिमन्यु उनसे पूछता है कि क्या उन्हें रानी की बॉडी मिली, जिसमें मोंटी कहता है कि उन्हें बॉडी नहीं मिली। और यह सुनकर अभिमन्यु भी हंसने लगता है और कहता है कि इस बार ही वह दोनों जीत गए, क्योंकि ऋषु की भी बॉडी नहीं मिली थी। जिसके बाद हम रानी को देखते हैं जो पानी में से बाहर आती है, तो वही ऋषु भी वहाँ पर उसका इंतज़ार कर रहा था, क्योंकि उस दिन जब अभिमन्यु ने ऋषि को वहाँ पर मगरमच्छ के पास छोड़ा था तो ऋषु ने अपने नकली हाथ का यूज़ करके उस मगरमच्छ को वहाँ से भगा दिया और इस तरह से उसने अपनी जान बचा ली थी। और अब फाइनली ऋषु और रानी मिल गए थे और यहाँ पर फिर से उन दोनों ने सभी को चकमा दे दिया था। और इसी के साथ यहाँ पर इस मूवी की कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को इस मूवी की कहानी काफ़ी पसंद आई होगी। तो दोस्तों, मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ आप लोगों को इस मूवी के अंदर कौन सा इंटरेस्टिंग पार्ट लगा, तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन मूवी के साथ। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद दोस्तों।